आज हम लोग करियर और ऑपरचुनिटी सेग्मेंट की दूसरी वीडियो की बात करेंगे पहला वीडियो हम लोग ने बहुत इंटरस्टिंटी डिसकुशन किया कि कैसे उनका सेलरी क्या रहते हैं और किस तरह की सेलरी वो एक्सपेंट कर सकते हैं एक इनिश्चर वेज में या तो आज हम लोग बेसिकली बात करेंगे कि जॉब टाइटल्स अगर कोई जॉब सरेक्ट करता है तो उसका जॉब टाइटल क्या होना चाहिए और कौन-कौन से ऐसे जॉब प्रोफाइल मार्केट में अवेलबल हैं जो कि आजिसे आपके पार अस बेंग हाइड ऐसे जहां पर आपके पास डेटा आता है स्टुडेंट्स का डेटा आता है उस बेसिस पर आप शेयर करना जाहेंगे कि बच्चों का बेसिकली जॉब टाइटल क्या क्या रहने बाता है इस इंडस्ट्री में अगर वह आते हैं तो देखिए हमारी इन हाउस हमारी एजनसी है बि पास को सामने आया कि कंपंगी को कि 허iration के युग किर्क्राइमने अन्हीज लिटिफेंट्य भूत हो सबसे जेखिए हो इसको कंपनी किसी भी काम पर लगा सकती है, चाहे वो SEO, चाहे SMO, चाहे PPC, PPC, चाहे फ्लेट माहन सकती हो, चाहे कोई भी, इसको सब कुछ आता है, एक ये कंपनी का समझो की 360 डिगरी देखता है, ये बहुत कम लोग होते हैं, बट कंपनी की रुपैमेंट ही होती है, लेकिन अगर इसने की बात करो, इसी से निगलेंगे, नीश, तो SEO, एक्जुटिव होंगे इसमें, सबसे पहला जो है, जी, रही, दूसरा जो हमारे पास है, वो है PPC, पेपर क्लिप, जिसमें Google Ads और Facebook आता है, जिसमें की कुछ बजट होते हैं, हमको कुछ बजट होता है, उसको एक सब्सक्राइब करना, हैस्टाइब करना, हैस्टाइब करना, इसके लिए पूरी प्लैनिंग करनी होती है, इनको दूस का इस्तमाल करना होता है, और पूरी पूरे वीक का इनको प्लैनिंग करना होता है, इनको मिम्स पगरा बनाने होते हैं, ताकि चीजों को वाइरल किया कर सकता लेकिन फिर भी SMM के थुरू आप रीच तो बढ़ा सकते हो और यह company को पता है कि social media एक ऐसा platform है जो की बहुत ही helpful होता है अगर किसी चीज के रीच बढ़ानी है तो viral हो या नहों हो बट चीज़ों बहुत दूर तक को हो जाती है तीसरा जो हमारे पास है वो है content creator का अब content creator ओपेस्ट वारत है Google को बहुत जरूरत होती है चाहे किसी यू platform पे हमें content टालने की जरूरत होती है content creator का role क्या होता है content creator content को research करता है और modify करता है और modify करने के बाद उसको wave पे release करता है ताक कि ज़्यादा लोग aware को इसके product के बारे में services के बारे में और ज़्यादा लोगों को पता चलेगा इसके आगे हमाना जो है वह है wave analyst का wave analyst फोड़ा सा यहां पर tricky है क्योंकि बड़ी कंपिया use करती है जहां पे 30,000-40,000 का daily का प्रजाएं अपकर बात करो तो जो use agencies होती है उनके पास यह mostly यह सारी यह सारी jobs होते है तो small scale की industry में आप कहा रहे है कि उसके requirement आहों की ज्यादा तर उसके काम है इसको basic level पर आप कहा चकते हो उसमें न जो आपका digital marketing executive है यह manager है वही देख लिता है wave analyst का काम ही लेकिन अगर को company सिर्फ wave analyst के लिए डून रही है मतलब वो कुछ जाना चाहती है जहां प्रजी को data को filter करना होगा Excel की अच्छी knowledge होती है इस बंदे को जिसको wave analyst की knowledge होती है और data को अच्छे समाझता है वह analytics पे बहुत अच्छे से इसका पकड़ होता है बहुत अच्छे से हो उसी को यह होता है तो इसमें थोड़ा समय लगता है ऐसा नहीं कि मैं गोड़ों के फ्रेशर ही बंदे चले जाते हैं दो तीन साल इंदेश्ट में बिताने वाले wave analyst के job पे जाते हैं जो हमारा अगला segment है उसमें social media coordinator का social media coordinator करता है सारे platform को लेकर करके कि जितने भी social media sites हैं उन सब पे content को डालना content को किस तरह से manage करना है YouTube पे की video बनाना YouTube पे किस तरह के effects होने चाहिए किस तरह की video आज पर चल रहे है training, trends को ढूणना यह इंका काम होता है उसके बाद हमारा है community manager दिखिए आज के बहुत सारे social media पे groups बन गए YouTube पे भी आप देखोगे बहुत सारे community बन गए हो online और offline दूनों segment में जो अभी personal जे हम लोग भी community रहे हैं तो उस terms में हमने देखा है कि बहुत सारे online platform चल रहे हैं बहुत लोग meetups करते हैं small level पे बड़े level पे events करते हैं वहाँ पी community manager का role बड़ा important हो Community manager मेरे पास जो community manager अलग्स नहीं आता जो social media marketer है उसी मेरे आगे describe करते हैं अपने job description में कि मुझे community manager भी चाहिए अब इसके अंदर जो बंदा social media जाता है वो they know how to manage the community कि बहुत सारे groups में होते हैं बहुत सारे ऐसे मेरे students हैं जो कि आज से एक दो साब के बाद उनके group में 5000-3000 members हैं उन्हों कैसे manage करना है कैसे admin को manage करना है कैसे moderator होते हैं सब कुछ manage करते हो और अच्छे खासे manage हो रहे हैं company के पाक और अच्छे खासे lead generate कर रहे हैं इसके दुरूप अब community manager एक hidden profile है आप यह भी कह सकते हो जो company जो कि बहुत ज्यादा deeply जा चुके हैं digital marketing agency में वही इस चीज को offer करते है जो मेरा explanation में उसके explanation से बता रहे है जैसे कि अभी हम लोग a fundamental of digital marketing के नाम से community run करते हैं तो उस scenario में मैंने बहुत बार देखा है कि आप singly manage नहीं कर पाते हैं जोंको आपको कहीं ना की requirement है post approval है दस्तरे की activities है उसे प्याहिनी offline में भी जो बहुत सारी communities run करते हैं वहाँ पर community manager की requirement बहुत जाता है उनका role and responsibility बहुत जाता है होता ही है और आगी और कुंकुन से profiles इसको आप discuss करना है अब कुछ hidden profiles है लगी यह तो थे core profile मेरे पास जो rare profile आते हैं और जो काफी interesting हमें लगते हैं जो की है हमारा video creator अब video creator जो है इसके लिए एक अलग skill देगे digital marketing का इस relation यह है कि जब video dull जाए जब बन जाए तो उसका promotion लेकिश video create करना इसकी profile आती है हमारे पास digital marketing के जो भी बनते हैं तो उनके पास एक add-on हो जाता है and they can get more salvage आजके time पे video की requirement बहुत huge level अब लोग भी आजके लिए वीडियो भी बना रहे है इसके रिकार्ड करेंगे एडिट करेंगे यह चीजें बहुत जादा कहीं आपको लग रहे है यूटूब पे बहुत सारे यूटूबर आ रहे है जो बहुत अच्छा कर रहे है अब आपड़ा affiliate marketing आपको फूरा affiliate marketing करता है जिसमें की affiliate marketer की requirement होती है companies को अब affiliate marketer जो की affiliates को manage करता अब यहां पर देखें 2 चीजे एक जो affiliate marketing करता हो और एक जो affiliate marketing करवाता यहां पर 2 चीजे affiliate marketing है बहुत सारे term है CPI, ACPN, CPM तो यह कोई ऐसा बंदा होना चाहिए जिसको digital marketing की पूरी समझ हो और ताकि वह किसी blogger से बात कर सके वह हम आपसे CPI में बात कर रहे है जो cost per lead की पूरी समझ हो तो यह बंदा कौन हो सकता है ऐसा तो कुछी कोई हो नहीं सकता है यह digital marketing होता है लेकिन थोड़ा advanced level का होता है क्योंकि जीजों को समझता है कि एक site जिसके साथ वह tie up कर रहा है जैसे support करो आपके blogging site और आपके पर अच्छाफासा traffic है तो आपके blog के बारे में पूरा research करेगा आपके पर कितना traffic है आपके पर कितना content है आपके content copy है या नहीं है सब कुछ check करने कवाद आपसे बात करेगा वही देखो आपके website में गया था आपको लगा आप affiliate भी करते हो Amazon के लिए Flipkart के लिए तो उस case में भी यह पूरा पूरा इनका work होता है यहां तक पहुंचने के लिए जो भी student है इनको digital marketing export होना पड़ेगा मतलब मैं manager level की knowledge उनका बहुत अच्छा knowledgeable होगे इसी में यह बहुत profile है मैंने research किया email marketing की email marketing मैं कहरता हूं पूरे digital marketing का बर्मास्त है अगर कुछ काम करे न करे यह ज़रूर काम कर जाता है अगर आपके पास अच्छा कासा data है तो आप किसी को भी बहुत सस्थिम्हा अच्छा जीपी है फोरं company के लिए काफी convenient ही हो जाता है तीन पैसे चार पैसे पाक पैसे per mail की posting आती है तो उसको अच्छे कासे रिस्पोंस है जाता है इवन आप और और वर्टिकल अगर सेल सुना होगा इसमें email marketing का अच्छा कासा रोल होता है सिरी जो product को sale करने के लिए जैसे माल लोगे ने laptop लिया उसको laptop cover चाहिए होगा तो फिर हम add नहीं चलाएंगे हम उसी बंदे को laptop cover के लिए mail करेंगे तो इसके लिए email काफी effective होता है तो company payment marketer के बंदे के लिए lease lease से general होते है तो यह भी हमारे पास है यह बहुत interesting चीजह है बहुत सारे profiles निकल के आगे और आगे भी बहुत सारे और भी profile जुड़ने वाले है जो कि कहीने कहीने latest trend के according depend करेंगे तो बहुत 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 धनी बात सारे इस video series में इतना information के लिए करेंगे करेंगे